गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं रणवीर कुमार, संगीत शिक्षक। आज का विषय है समाज में संगीत का महत्व, importance of music in society. संगीत का समाज से घनिष्ठ संबंध है। व्यक्ति समाज की एक इकाई है। यदि वह संगीत का सफल कलाकार होता है तो उससे समाज स्वस्थ एवं समृद्ध होता है। संगीत द्वारा समाज का सुधार भी हुआ है। संगीतज्ञ अपने कलात्मक प्रदर्शनों द्वारा समाज में संगीत का अनुकूल वातावरण उपस्थित कराता है। प्रत्येक प्राणी अपने जीवन में संघर्ष करते हुए कई चिंताओं से व्याकुल हो जाते हैं। इसी मन की अशांति को दूर करने के लिए संगीत एक औषधि का कार्य करता है। कला के विकास के साथ साथ सभ्यता का भी विकास हुआ। समाज में संगीत कला की उन्नति से सभ्य व्यक्तियों की संख्या में अभिवृद्धि होती है, जिससे समाज की शक्ति प्रबल हो जाती है। सामाजिक प्राणियों में नैतिकता की भावना संगीत कला के विकास से उत्पन्न होती है। संगीत में ललित कलाओं को सर्वश्रेष्ठ माना है। संगीत सीखने से मनुष्य को शांति और सुख का अनुभव होता है। समाज में जितने सुख के साधन उपलब्ध हैं, वे सब अत्यंतिक नहीं हैं, अर्थात वे कुछ काल के लिए ही होते हैं। किंतु संगीत कला के प्रदर्शन तथा श्रवण से मनुष्य को जो सुख उपलब्ध होता है, वह आत्यंतिक होता है। इसीलिए संगीत कला का वरिष्ठ साधक संसार के सुख साधनों को तुच्छ समझता है। इस प्रकार समाज में धीरे धीरे नैतिकता का विकास होता है। संगीत द्वारा समाज का चारित्रिक उत्थान होता है। समाज की जो आर्थिक स्थिति है, उसमें भी संगीत का बड़ा योगदान हुआ है। बड़ी बड़ी संगीत गोष्ठियों और संगीत सम्मेलनों में अपने संगीत कला के प्रदर्शनों द्वारा समुचित धन का उपार्जन कर लेते हैं। धन के साथ साथ समाज में उनका सम्मान भी होता है। कोई भी संगीत कलाकार समाज में भूखा नहीं मर सकता। संगीत कला प्रेमी निरंतर संगीत की साधना में संलग्न एवं तत्पर होने के कारण अनेक कुरीतियों, अनिष्ट एवं दोषों से सर्वथा मुक्त हो जाते हैं। मनुष्य ने जन्म लिया तभी से संगीत उसके साथ जुड़ा और मनुष्य की मृत्यु तक उसने साथ दिया। अतः अंत में कह सकते हैं कि संगीत और समाज का घनिष्ठ संबंध रहा है। जिस प्रकार संगीत से समाज की उन्नति हुई, ठीक उसी प्रकार समाज से संगीत की उन्नति होती आई है। दोनों की एक दूसरे से अनुप्राणित रहे हैं।